Hello friends, गट्टे तो आपने बहुत तरह के खाए होंगे, लेकिन इस तरह के गट्टे आपने बिल्कुल भी नहीं खाए होंगे। तो आज मैं आपके साथ में लौकी की मुठिया की रेसिपी शेयर करूंगी। ये जो तरीका जो है राजस्थान में बनाते हैं, राजस्थान में किस तरह से लौकी के मुठिए बनाते हैं वो मैं आज आपके साथ में शेयर करूंगी। बहुत ही अच्छे और टेस्ट बनते हैं। साथ में बनती है कढ़ी, कढ़ी भी जो है बहुत ही टेस्ट बनती है। वहाँ पर जो है कढ़ी के साथ में ही लौकी के मुठिए खाए जाते हैं, बहुत ही अच्छे और स्वादिष्ट बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं वीडियो किस तरह से बनाते हैं। तो ये देखिए, यहाँ मैंने जो है गोल आती है लौकी, वो लौकी ले ली है। ये गोल होती हैं, थोड़ी सी उस लौकी से थोड़ी अलग होती हैं, लेकिन थोड़ा हल्की सी जो है इसमें मिठास होती है। तो बहुत ही ज़्यादा जो है लौकी की मुठिया जो इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट बनते हैं। तो ये राजस्थान से आई है मेरे पास में, तो आज मैं इसी से जो है लौकी की मुठिया बनाऊंगी और आपके साथ में शेयर करूंगी। तो देखिए, मैंने सबसे पहले इसको अच्छे से धो लिया था, उसके बाद में इसको अच्छे से छील लेंगे। तो देखिए, पूरा छीलने के बाद यहाँ पर मैं इसको बीच में से कट कर लूँगी। कट करना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड, क्योंकि इसको जो है हम ऐसे ही कद्दूकस नहीं कर सकते हैं, बहुत ही बड़ी होती है। तो आपको यहाँ पर बीज भी नज़र आ रहे होंगे, तो ये कच्ची हैं, पकी हुई नहीं है। बीज जो है इसके कच्चे हैं, इस बिल्कुल भी बीज जो है पके हुए नहीं हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए ताकि हाथ में आसानी से पकड़ सके इसको। और इस तरह से जो है कद्दूकस ले लिया है मैंने और पूरी लौकी को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस आपके पास में कैसा भी है, बारीक या मोटा कैसा भी ले सकते हैं। अगर हल्का सा मोटा होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, उससे लौकी की मुट्ठी जो है हमारे बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो देखिए, इसी तरह से मैंने सारे लौकी को कद्दूकस कर लूँगी। अगर आपके वहाँ पर इस तरह की लौकी मिलती हैं तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। अगर इस तरह से नहीं मिलती हैं तो आप दूसरी वाली लौकी आती है उसको भी ले सकते हैं और सेम प्रोसेस जो है आप इस तरह से लौकी की मुट्ठी बना सकते हैं, जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिए फ्रेंड, इसे जो है आपको अच्छे से समझ में आएगा कि मैं किस तरह से पूरा वीडियो आपको समझा रही हूँ। आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर न्यू है तो उस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें, घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएं ताकि मैं आने वाली वीडियो जो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए, सारी लौकी को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। तो देखिए, अभी हम सबसे पहले इसमें आटा नहीं मिलाएंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर मसाले डालेंगे। आप जो है हम आटा बिल्कुल भी नहीं डाले पहले। तो देखिए, यहाँ पर मैंने लाल मिर्ची डाल दी है, धनिया पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पर जीरा डाल दिया है। जीरा ज़रूर डालें फ्रेंड, इससे जो है लौकी की मुट्ठी बहुत ही टेस्ट बनते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने खाने वाला सोडा जो है आधा चम्मच डाल दिया है। ये बहुत ही छोटा वाला चम्मच है जिसके हम आइसक्रीम खाते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने दो चम्मच जो है तेल डाल दिए हैं, ये थोड़े से बड़े चम्मच हैं। तेल आप इसमें बिल्कुल डालें फ्रेंड, इससे जो है हमारे लौकी की मुट्ठी बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो देखिए, अभी मैं इसमें यहाँ पर जो है स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी।
तो देखिए एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी भी देखिए फ्रेंड्स, मैंने आटा यहाँ पर मिक्स नहीं किया है, तो आटा बिल्कुल भी मिक्स नहीं करेंगे। सबसे पहले सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसी से जो है हमारे लौकी के मुठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। आटा डालने से जो है अच्छे से जो है ये मिक्स नहीं होता है। तो देखिए सारे को अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। उसके बाद में जो है हम आटा डालेंगे। आटे का फ्रेंड्स यहाँ पर कोई मेजरमेंट नहीं है, क्योंकि आप जितनी आप लौकी लोगे उसके हिसाब से आपको जो है आटा लेना पड़ेगा। क्योंकि लौकी अगर कच्ची है तो उसमें पानी कम होता है, अगर लौकी जो है हल्की सी पकी हुई होगी तो उसमें पानी जो है बहुत अच्छी मात्रा में होता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है, मैं अपने अनुसार ले लूँगी जितना मुझे यहाँ पर लगेगा। तो आटे को हम यहाँ पर बिल्कुल भी टाइट नहीं लगाएंगे, ढीला सा आटा लगाएंगे। इससे जो है हमारे लौकी की मुठिए अच्छे से फूल के बनते हैं। तो देखिए अभी मैंने सारा आटा अच्छे से लगा लिया है। हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और सारे जो है मुठिए बना लेंगे। हल्का सा हाथों पर तेल ज़रूर लगाए फ्रेंड, इससे जो है हमारे हाथ में मुठिए चिपकेंगे नहीं, क्योंकि आटा जो है हमने थोड़ा सा ढीला लगाया है। आप अपने पसंद के अनुसार मुठिए को पतला या मोटा रख सकते हैं। मैं हल्का सा यहाँ पर मोटा रखूँगी, इससे जो है मुठिए हमारे बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो देखिए सारे मुठिए यहाँ पर तैयार हो चुके हैं। देखिए साइड में मैंने कुकर भी गर्म कर दिया था। गैस पर पानी अंदर नीचे रख दिया है, ऊपर इस तरह की जाली है। मैं यहाँ पर तेल से जो है अच्छे से ग्रीस कर दूँगी। अगर आपके पास में इस तरह का कुकर नहीं है तो आप जो है कढ़ाई में कर सकते हैं। अंदर स्टैंड लगाकर पानी रखकर उसके ऊपर कुछ बर्तन रखकर फिर आप जो है लौकी के मुठिए को रख सकते हैं। तो देखिए थोड़ी थोड़ा स्पेस छोड़ते हुए मैं आपको सारे मुठिए को रख दूँगी। थोड़ा सा बीच में जगह ज़रूर छोड़े फ्रेंड, इससे जो है हमारे मुठिए अच्छे से फूल के सेट हो जाएंगे। नहीं तो जगह नहीं छोड़ेंगे तो बिल्कुल भी ये फूलने के लिए इनको स्पेस नहीं मिलेगा। तो देखिए पंद्रह से बीस मिनट इसको हम पकाएंगे। तो देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। आपने देखा ही होगा मुठिए हमारे देखिए कितने अच्छे तरह के फूल चुके हैं, कितने बड़े बड़े हो चुके हैं। साइड में जो है डबल से ज़्यादा हो गए हैं। तो देखिए अभी मैंने गैस को बंद कर दिया है और पाँच मिनट जो इसके अंदर रहने देंगे। तो देखिए आज मैंने यहाँ पर प्याज से बनाए हैं, राजस्थानी तरीका है ये। तो राजस्थान में जो है प्याज हो प्याज से मुठिया बनाते हैं। अगर हरी प्याज नहीं होती है तो सूखे प्याज डालते हैं। तो यहाँ पर अभी हरी प्याज का सीज़न अच्छा सा चल रहा है, तो मैंने हरी प्याज को काट लिया है, बारीक बारीक अच्छे से धो लिया है। कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल आप अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो चम्मच राई डाल दी है। राई अच्छे से डाले फ्रेंड, इससे जो है मुठिए का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आधी कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पर तिल ले लिया है। मेरे पास ये ब्लैक और वाइट दोनों मिक्स तिल थे। अगर आपके पास में ब्लैक है तो वो भी डाल सकते हैं, वाइट है वो भी डाल सकते हैं। कोई इसमें कोई ऑप्शन ज़रूरी नहीं है, लेकिन तिल डालना ज़रूरी है। इससे जो है मुठिया का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए अच्छे से लो फ्लेम पर यहाँ पर तड़कने देंगे। तो देखिए साइड में मैंने यहाँ पर कढ़ी भी बना ली थी। कढ़ी की रेसिपी मैं आपके साथ में नहीं शेयर कर रही हूँ। अगर आपको राजस्थानी कढ़ी बनानी सीखनी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको वो भी रेसिपी डाल दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने मसाला डाल दिया था, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। अभी मैंने प्याज डाल दिया है।
तो अभी देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। अभी मैं यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी। लाल मिर्ची पाउडर आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक मिर्ची, एक चम्मच डाली है। यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। अगर आपके पास में नींबू का रस है तो नींबू का रस डाल सकते हैं इसमें एक। मेरे पास फ़िलहाल नहीं था तो मैं नहीं डाल रही हूँ। देखिए ढक्कन लगाकर सारे मसालों को अच्छे से पकने देंगे। मुठिए ठंडे हो चुके हैं तो अभी मैं यहाँ पर कट कर लूँगी। तो आप अपनी पसंद के अनुसार मोटा या पतला कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पतले पतले कट कर रही हूँ। इससे जो है हमारे मुठिए अच्छे बनेंगे और सारा मसाला जो है मुठियों में चला जाएगा तो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। मुठिए हमारे बहुत ही यहाँ पर सॉफ्ट बने हैं। तो देखिए सारे मुठियों को यहाँ पर मैंने कट कर लिया है। अभी देखिए हम गैस की तरफ चलते हैं। तो देखिए मसाला यहाँ पर हमारा भुन चुका है। एक बार मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी देखिए यहाँ पर ये मुठिए डाल दूँगी। तो देखिए सारे मुठिए मैं यहाँ पर डाल दूँगी। अगर आपको यहाँ पर मुठिए हल्के से मीठे पसंद हो तो यहाँ पर एक चम्मच आप चीनी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चीनी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं राजस्थानी स्टाइल में बना रही हूँ। तो देखिए सारे मुठियों को मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसको जो है एक मिनट के लिए ढककर और पकाएंगे क्योंकि मसाले जो हैं सारे मुठिए में अच्छा हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो देखिए ढक्कन मैंने लगा दिया, एक मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए अभी एक मिनट हो चुका है। फिर से हम मुठियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए सारे मुठिए बहुत ही अच्छे बने हैं, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। तो अभी हम इसको जो है थाली में निकाल लेंगे। तो देखिए सारे मुठियों को मैंने यहाँ पर निकाल दिया। आप कलर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे और टेस्टी मुठिए बन के तैयार हुए और इतने सॉफ्ट बने हैं कि मैं आपको क्या बताऊँ। यहाँ मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो साथ में देखिए मैंने यहाँ पर कढ़ी भी बना ली है। कढ़ी भी बहुत ही अच्छी और टेस्ट बनी है। ये राजस्थानी कढ़ी है फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर इसमें घी डाल देंगे। अगर राजस्थानी कढ़ी हो साथ में घी नहीं हो तो, तो फिर कोई बात ही नहीं। तो देखिए घी से हमारे इस कढ़ी का देखिए स्वाद भी जो है अलग हो जाता है, बहुत ही स्वाद जो है इसका बढ़ जाता है। और राजस्थान में जो है इस तरह से कढ़ी के साथ में ही मुठियों को खाया जाता है। देखिए मैं आपको यहाँ पर तोड़ के भी दिखाऊंगी। मुठिए हमारे बहुत ही अच्छे और टेस्ट बने हैं। तो देखिए इस तरह से कढ़ी में डिप करके वहाँ पर खाया जाता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए थोड़े से मैंने यहाँ पर प्याज को बचा के रखा था, यहाँ पर देखिए मैं डाल दूँगी कढ़ी के अंदर और थोड़े से मैं यहाँ पर मुठिए के ऊपर भी डाल दूँगी। इससे जो है खाने में क्रंच आएगा तो बहुत ही जो है स्वादिष्ट लगेगी हमारे मुठिए। तो देखिए फ्रेंड जब भी आप बनाएंगे बच्चों को बड़ों को सबको जो है बहुत ही पसंद आने वाले मुठिए। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें।